कैनेडा सरकारवलों एक वार फिर टेंपररी वीजा दी म्याद विच वादा कर देता गया है अगे तो अनुविस्तार विच दास देहां कि केड़े टेंपररी वीजा विच वादा किता गया है अते किन्ने समय लेए के की हन इसले ही शर्ता सच शिरीकाल पंजाबी विदेश निउस देख रहे दर्शिकांदा बहुत-बहुत स्वागत है मैं कमल प्रीत को और हाजर हां आज दियां ताजा खबरां लेके हर देश दियां इमिग्रेशन सबंदेत सही ते ताजा खबरां देखन ली आज ही पंजाबी विदेश निउस चैनल नों सब्सक्राइब करो नीचे देते रेड बटन ते क्लिक करो ते नाल ही बेल आइकन बटन ते प्रेस करो ताँकि तो हानू हर वीडियो सब तो पहला मैल सके होन खबर शुरू कर दे हां विस्तार विच जेडे प्रवासी कैनेडा विच टेंपररी वीजा ते रह रहे हां जे उन्ना दा वीजा जल्द एक्सपायर होन वाला है ताँ ओहो होन वदा आ सकदे हां एक वार फिर टेंपररी डेजिडेंट जेडे क्रोना वाइरस करके वापस नहीं जा सके अपने देश ओहो अपना स्टेटस एक्स्टेंड कार सकदे हां ओहो होन इमिग्रेशन रिफ्यूजीज अते सेटिजनशिप कैनेडा नूँ विस्तार विच दसन की ओहो क्यों कैनेडा विच रहना चौन दे हां होर समय लई ते एप्लिकेंट्स नूँ आउनलाइन ही अपलाई करना पवेगा अते रिक्वाइर्मेंट्स भी पूरियां करनी हैं पैण गियां जिस विच बायोमेट्रिक फीस है आयर्सीसी वलों एवी कहा गया कि एप्लिकेंट अपना विजा एक्सपायर होन तो पहला अपलाई करन जिस कैंडिडेट्स ने अपनी एप्लिकेशन लगा रखी है उसनों उनना टाइम कैनेडा विच रहन दी अजाजत है जिनना टाइम उस दी फाइल दा डिसीजन नहीं आ जान दा टेंप्ररी रेजिडेंट विजा एक्सपायर होन दे 90 दना बाद विच भी विजा स्टेटस रिस्टोर करन ले अपलाई कर सकदा है विजा एक्स्टेंड करवाऊन ले तो हड़ा विजा स्टेटस वैलिड होना चाहिदा है ती जनवरी 2020 लेके कती मई 2021 तक या फिर इस समय विच स्टेटस एक्सपायर होया होए ते इस दे लिए फीस 200 डॉलर है ज़त उसी एपलाई करोगे उस तो बाद तो हड़ियां रिक्वाइर्मेंट्स चेक कितने जान गियां ते फिर ओफिसर वलो विजटर कार्ड इशू किता जावेगा या फिर परमेट आउटलाइनिंग कंडिशन दसीयां जान गियां वीजा स्टेटस रिस्टोरेशन करन ले उस तो बाद डॉकुमेंट्स एपलिकेंट नू मेल राही पेजे जान गे जे तुसी वीडियो विच दसी के खबर बारे होर जानना चौन दे हो वीडियो डिस्क्रिप्शन विच असी कैनेडा.ca वेबसाइट दा लिंक दता है जिसते क्लिक करके तुसी सारी जानकारी ले सकते हो